हम इंजीनियर हैं, है नहीं, अब खुरापाते दिमाग तो है। अब हमने कहा कि ये मोटर को हमने कुछ ऐसा सिस्टम करना है कि जब मोमेंटम के कारण ये घूम ही रहा है तो क्यों ना अब ये बिजली बनाए। हमने कहा कि चल बेटा अब दो किलोमीटर तो बिजली बनाएगा, अब तक तुमने ली है, अब ये बिजली वापस देगा। अब जो ट्रेन इंजन को धक्का दे रही है, मोटर को घुमा रही है, उस एनर्जी को आपने यूज किया है जनरेशन के तौर पर, और यही हमारा है Regenerative braking. ये है Regenerative braking. मतलब ये ब्रेकिंग का उद्देश्य ये है कि हमें मोटर को रोकना भी है। देखो ये सब टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रिकल ब्रेकिंग है, टाइप्स ऑफ मैकेनिकल ब्रेकिंग नहीं है। मैकेनिकल ब्रेकिंग का मतलब होता है कि किसी भी इलेक्ट्रिकल मोटर को एग्जैक्ट पोजीशन पे रोकना। जनरली जो मैकेनिकल ब्रेकिंग है वो इंस्टेंट ब्रेकिंग का काम करती है। ये जो इलेक्ट्रिकल ब्रेकिंग है ये जनरली है मोटर के रोटर में जो काइनेटिक एनर्जी स्टोर्ड है उसको प्रॉपर या तो यूटिलाइज करें या उसको हम लोग समाप्त करें। ठीक है जी, ये उद्देश्य है हमारा इलेक्ट्रिकल ब्रेकिंग का। जैसे हम लोग ये कहें कि इलेक्ट्रिकल, ये मान लिया हमने ट्रैक्शन में इस्तेमाल कर रहे हैं, ये हम लोग ट्रैक्शन में इस्तेमाल कर रहे हैं और हम लोग ये कहें कि भाई देहरादून रेलवे स्टेशन आ गया और देहरादून पे ट्रेन को रुकना है, तो हम ऐसे नहीं कि देहरादून रेलवे स्टेशन पे आके हम लोग इलेक्ट्रिकल ब्रेकिंग लगाएँगे। आप पढ़ते होंगे कि आप जनरली कुछ बेसिक एक्सपेरिमेंट की बात करते हैं, आप क्रिकेट खेलते हैं, है जी, वॉलीबॉल खेलते होंगे। देखो अभी खड़ा हो हीरो, चल आ जाए इधर भी, इन बच्चों को तो दिखना चाहिए, इन्होंने पैसे दे रखे, भले कम दे रखे। अरे बात है यार, अब अरे चल चल हम कर देंगे, ठीक है। अब मेरा कहने का ये मतलब है, देख इधर हो, अब ये इस, इसे ये बॉल है और इसको कैच करेगा और कैच छूटा, ये हाथों की शेप डेफिनेटली ये समझाने का ये प्रयास कर रहा हूं। अरे ट्रेन में हर एक बॉडी में आप न्यूटन के द्वितीय नियम को समझते हो, मोमेंटम। तो जब इसने बॉल को इसे पकड़ा है तो आपने देखा होगा इसके हाथों ने नीचे की तरफ एक फोर्स लगाया। बैठो बैठो। तो भाई बच्चों यही चीज है कि जब ट्रेन आ रही है, ऐसा तो है नहीं कि भाई ट्रेन से कुछ मोमेंटम नहीं है। मतलब जो ट्रेन को इंजन चला रहा था, मोटर चला रहा था, अब हम इंजीनियर हैं, है नहीं, अब खुरापाते दिमाग तो है। अगर हमें इसे ट्रेन को रोकना है तो हमें पता है ना ट्रेन तो रेलवे स्टेशन पे रोकनी है। हमने काफी दूर पहले से, लगभग एक दो किलोमीटर पहले से हमने इंजन को बंद कर दिया। मीन सप्लाई से हमने कट नहीं करना, हमने कहा ये सप्लाई लेना, लेकिन जब ट्रेन का पूरा का पूरा जो वेट है वो पूरा एक मोमेंटम में है, इसने मोटर की शाफ्ट को अपना घुमा के रखा। अब हमने कहा कि ये मोटर को हमने कुछ ऐसा सिस्टम करना है कि जब मोमेंटम के कारण ये घूम ही रहा है तो क्यों ना अब ये बिजली बनाए, ठीक है ना। हमने कहा कि चल बेटा आप दो किलोमीटर तो बिजली बनाएगा, अब तक तुमने ली है, अब ये बिजली वापस देगा। मतलब Regenerative braking को बेस्ट ब्रेकिंग के रूप में जाना गया, सबसे इकोनॉमी वाइज बहुत अच्छी ब्रेकिंग है। तो अब जो ट्रेन इंजन को धक्का दे रही है, मोटर को घुमा रही है, उस एनर्जी को आपने यूज किया है जनरेशन के तौर पर, और यही हमारा है Regenerative braking. स्लोप पे तो और बढ़िया, देहरादून जब आते हैं ना थोड़ी चढ़ाई है, और इधर से जाते हुए तो ये ब्रेकिंग और सुपर काम करेगी, है ना, और अभी अच्छा काम कर सकती है। मतलब इधर आते हुए दो किलोमीटर तो इधर से जाते हुए तो ढलान पे तीन किलोमीटर। लेकिन जब रेलवे स्टेशन पे रोकना है तो तब हमें मैकेनिकल ब्रेकिंग इंस्टेंट स्टॉपिंग के लिए चाहिए होता है। हमने मैकेनिकल ब्रेकिंग लगाया तो रेलवे स्टेशन पे ट्रेन रुक गई। तो इकोनॉमी वाइज ये बेस्ट ब्रेकिंग है। लेकिन जहाँ हम लोगों को ब्रेकिंग टॉर्क बहुत हाई चाहिए, हमें बिजली बुजली नहीं बनानी, हमारे एक ही हाई ब्रेकिंग टॉर्क मिले और जितनी रोटर में एनर्जी स्टोर्ड है वो जल्दी से डिसिपेट हो जाए, तो हम लोग प्लगिंग को इस्तेमाल करते हैं। फिर एक और आता है डायनामिक। अरे डायनामिक में रजिस्टर नहीं दोस्त, वो तो डीसी है। यहाँ डायनामिक में हम रोटर के अक्रॉस डीसी सप्लाई देते हैं। डीसी सप्लाई से होता यह है कि डीसी सप्लाई एक डीसी मैग्नेटिक फ्लक्स इंड्यूस्ड करती है, और डीसी मैग्नेटिक फ्लक्स का होने का मतलब है कि टॉर्क के उत्पन्न होने की कंडीशन का वायलेशन करना। टॉर्क तब तक इंड्यूस होगा जब रोटेटिंग मैग्नेटिक फ्लक्स है, स्टेशनरी मैग्नेटिक फ्लक्स में टॉर्क इंड्यूस्ड होगा नहीं, रुक जाता है। तो डायनामिक को उतना ज्यादा महत्व दिया नहीं गया, लेकिन सबसे ज्यादा जो महत्व दिया है वो है Regenerative braking को। तो हम ये समझते हैं ना, Regenerative braking में ये induction motor runs as induction generator, right ना। अभी थोड़ा सा हम इंडक्शन जनरेटर पर भी नजर मत डालेंगे, वैसे तो पावर सिस्टम में हम सीखते हैं। इंडक्शन जनरेटर में एक प्रॉब्लम है कि इससे काम करवाने के लिए हमें कैपेसिटर बैंक लगाना पड़ता है। इसलिए कई बार सवाल पूछता भी है, बताऊँगा आपको ये कि इंडक्शन मोटर, इंडक्शन जनरेटर में एक्टिव पावर किधर से किधर है और रिएक्टिव पावर फ्लो होने की कहानी किधर से किधर है। तो देखो हम Regenerative braking चाहते हैं इसमें, तो बेटा करेक्टरिस्टिक्स ये है ना, ये मोटर के लिए करेक्टरिस्टिक्स है। और यहाँ पर है ये S बराबर ज़ीरो और सिंक्रोनस। देखो यार, एक चीज़ तो ये है, भाई रियली में ढलान हो, स्लोप हो, अब हमें पता ही है और स्लोप होगा तो स्पीड तो अपने आप से, एन का मान अपने आप से एन एस से ज़्यादा जाना है। और ये मोटर, भाई उस समय मोटर से तो मतलब ही नहीं हमने भी क्या बात की, मोमेंटम से। तो मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया के कारण अपना धनाधन जा रहा है, अपना भागा हुआ। उसने मोटर को थोड़ा ही देखना है, मोटर की भी शाफ्ट को घुमा रखा है उसने, लेकिन सब जगह स्लोप मिलना तो ज़रूरी नहीं है, सब जगह स्लोप का मिलना तो ज़रूरी नहीं है ना। अच्छा जी, लेकिन हमारे पास एक काम ज़रूर है, हम लोग दो के मल्टीपल में नंबर ऑफ़ पोल को चेंज कर सकते हैं। अरे मोटर में सब तार वार की व्यवस्था बाहर ही कर रखी है, अब तुम्हें तारों के कनेक्शन करके पोल को बदलना है, और ये बहुत आसान है, ऐसा नहीं है। तुम लोग ही तो हो जो बनाने वाले भी, बस सोचना है कि वो हमारी पैरेलल दुनिया की कहानी थी जब हमने बनाए थे। अब तुम लोगों ने तो बनाई है, इलेक्ट्रिकल वाले कौन हो? तुम लोग हो, पढ़ते कौन हो? तुम लोग हो। हमने तो पढ़ा के भेज दिया ना तुम्हें, बनाए तुम नहीं है। तुमने पोल के लिए जनरली तारों की बजाय यहाँ कुछ स्विच लगा दिए हो, और उन स्विच को ऑन ऑफ़ करने से तार बंद खुल सकते हैं वाइंडिंग के। तो यहाँ लगा के तुम इन्हें, ऐसा नहीं है कि यार बहुत बड़ा चैलेंजिंग टास्क है यार ये तो, नंबर ऑफ़ पोल को हम कैसे बदलें, चैलेंजिंग नहीं है। जब तुम्हें सोच रहे हो ना नंबर ऑफ़ पोल को बदलने की तो मुश्किल लग रहा है। जब मैं कहूँ कि तुम्हें डायरेक्ट बटन दे दिए ये वाले, इन्हें बंद करो ओपन करो, भाई जब तक हमें पता ना होता तो हमारे लिए ये भी तो मुश्किल था कि ठंडा गर्म कैसे करेगा। अब हमें बना के दिया ना भाई, ये बटन दबाओ ज्यादा ठंडा करेगा, ये दबाओ तो ये टेम्परेचर बढ़ जाएगा। तो यदि हम लोग दो के मल्टीपल में पोल्स को बढ़ाए, सोचना है, अगर ये मोटर अभी दो पोल के हिसाब से 2840 आरपीएम पे चल रहा है, तो ऐसा तो कभी देखने को नहीं मिलेगा ना दोस्त की ये बेचारा तुरंत 1840 या 1880 से एकदम विद इन अ सेकंड 1400 आ जाए। धीरे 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 गति कम होगी। आपने तुरंत नंबर ऑफ़ पोल को दो बढ़ा दिया, पहले दो थे अब तुरंत चार कर दिए, तो मोटर चल रहा था 1840 पे, थोड़ा कम आएगा, थोड़ा सा कम, लेकिन जैसे ही चार पोल किए, नई सिंक्रोनस स्पीड कितनी, 1500। तो सिंक्रोनस गति नई वाली कितनी दिखी, 1500। चल कितने पे रहा बेचारा, 2800। धीरे धीरे तो कमाएगा। तो आपने अपना बिजली बनाई है, क्या प्रॉब्लम है? एंटर कर गया जनरेटर मोड में, स्लिप हो गए भैया निगेटिव, क्यों? क्योंकि S बराबर है N S minus N upon N S, ठीक है। घटते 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 बेचारा, अब ऐसा भी नहीं होगा एकदम आ जाए, क्योंकि मैंने बार बार बात की है मोटर का अपना रोटर में काइनेटिक एनर्जी स्टोर्ड होती है। यहां स्टेबिलिटी वाले फॉर्मूले को ना लाए, वो अलग चीज है। Kinetic energy stored in a rotor बराबर जी एच जो तुम पढ़ के आते हो वो अलग है। 1500 पे आ गया, तुम्हें बटन ही तो दबाने, दो पोल और बढ़ाओ, फिर से जनरेटर मोड में ही तो है। इस नालायक मोटर से तब तक बिजली बनाओ जब तक इसमें सांस है। पोल बढ़ाते रहो और हर एक स्टेज में इससे बिजली बनवाओ। और देखो जब बेचारा बिल्कुल आपको लगेगा कि रेलवे स्टेशन आ ही गया तो तब अपना ठीक है, क्योंकि आपने दी भी तो ऐसे सप्लाई, रोका दोबारा फिर सप्लाई दीजिए, फिर अपना भगाइए इसे। तो ये कहानी है, इसके बनाओ पहले तो। इसलिए ये स्पेसिफाइड है कि तब तक ही electricity वापस फेड कर सकते हो जब तक जो जनरेट हुई है वो उससे ज्यादा होती हो। तो उसी सप्लाई लेवल तक जब पहुंच जाएंगे, उस सप्लाई लेवल तक, तो हम जनरेशन बंद कर देंगे। उसे कहते हैं, उस कंडीशन को हम जनरली बोलने लग जाते हैं कि मोटर फ्लोट है, ना सप्लाई दे रहा है ना ले रहा है। तो ये इसलिए ये स्पेसिफाई ये ऐसा करके बनाया, मतलब हम पूरे रीजन में बिजली नहीं बना सकते। जैसे मैंने कहा कि जब तक एक सही उचित कंडीशन तक बिजली करेगा, अब सोचने की है जैसे जैसे और कम होता जाएगा वैसे ही फ्रीक्वेंसी मिसमैच होता भी जाएगा। प्रॉब्लम सिर्फ वोल्टेज की नहीं है, प्रॉब्लम फ्रीक्वेंसी मिसमैच की है। आप नंबर ऑफ पोल बढ़ा रहे हो, स्पीड कम आ रही है, जैसे जैसे और स्पीड कम आएगी और कम आएगी तो 500-600 तक तो बात चलेगी, लेकिन एक अति स्पीड कम आएगी तो फ्रीक्वेंसी मिसमैच बहुत ज्यादा होगा। तो हम लोग एक, एक लिमिट स्पेसिफाइड है हमारे लिए कि जनरली अगर हम इसमें भी करते हैं ना तो अपना मैक्सिमम ट्राई करेंगे यहां तक, इससे आगे हम लोग ट्राई भी नहीं करेंगे। ठीक है जी, तो ये हो गया हमारा समाप्त इससे।